इस स्वराज की तरफ हम अपने देश को आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं।
25 जून की वो रात देश की आत्मा को कुचल दिया गया था।
साल 1973 की बात है, सुप्रीम कोर्ट में केरल सरकार के खिलाफ एक संत keshavanand bharti का केस पहुँचता है। केस ऐसा कि पहली बार सुप्रीम कोर्ट के तेरह जज इसे सुनने के लिए बैठते हैं। लगातार अड़सठ दिनों तक बहस होती है। आखिरकार 24 अप्रैल 1973 को जब फैसला आता है तो इसे इंदिरा सरकार की हार के तौर पर देखा जाता है। keshavanand bharti case में कोर्ट की अब तक की सबसे बड़ी तेरह जजों की बेंच ने कहा कि सरकारें संविधान के ऊपर नहीं हैं। जब अपने मठ की संपत्ति बचाने के लिए सरकार से लड़ गया एक संत। 1973 में केरल सरकार ने भूमि सुधार के लिए दो कानून बनाए। इन कानून के जरिए सरकार मठों की संपत्ति को जब्त करना चाहती थी। जैसे ही नीर मठ के मुखिया केशवानंद भारती को इसकी जानकारी मिली, वो सरकार के खिलाफ कोर्ट पहुँच गए। केशवानंद भारती ने कहा कि संविधान का अनुच्छेद 26 हमें धर्म के प्रचार के लिए संस्था बनाने का अधिकार देता है। ऐसे में सरकार ने इन संस्थाओं की संपत्ति जब्त करने के लिए जो कानून बनाए वो संविधान के खिलाफ है। इस तरह कानून में बदलाव को लेकर केशवानंद ने सिर्फ केरल सरकार को नहीं बल्कि इंदिरा गांधी की सरकार को भी चुनौती दे दी। इंदिरा चाहती थी कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला केशवानंद भारती के विरोध में आए। इसकी वजह यह थी कि केशवानंद के समर्थन में फैसला आने से इंदिरा सरकार अपने मन मुताबिक फैसले लेने के लिए संविधान को नहीं बदल पाती। इस मामले में कोर्ट ने क्या कहा, इस बात को जानने से पहले जानते हैं कि आखिर इस केस में इंदिरा सरकार की इतनी दिलचस्पी क्यों थी। अपने तीन बड़े फैसले को पलट जाने से परेशान थी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी अपने फैसले लेने के लिए एक के बाद एक कानून में बदलाव कर रही थी। हर बार इंदिरा सरकार के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने एक एक कर इंदिरा के तीन बड़े फैसले को पलट दिया था। वो कौन तीन बड़े फैसले थे? पहला, इंदिरा गांधी ने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया तो सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को पलट दिया। दूसरा, इंदिरा गांधी ने देसी रियासतों को दिए जाने वाले पैसे यानी प्रीवी पर्स को खत्म किया, सुप्रीम कोर्ट ने इसे भी पलट दिया। तीसरा, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए कहा कि सरकार कानून के मूल अधिकारों में बदलाव नहीं कर सकती है। इन तीन फैसलों से इंदिरा गांधी न्यायपालिका से नाराज़ थी। अब खींच की वजह से इंदिरा और ज़्यादा तानाशाह बनती जा रही थी। इंदिरा गांधी हर हाल में न्यायपालिका को काबू करना चाहती थी।
इसके लिए एक ही तरीका बचा था, संविधान में बदलाव। आखिरकार 5 नवंबर 1971 को इंदिरा गांधी ने संविधान में चौबीसवां संशोधन कर दिया। ऐसा करके इंदिरा गांधी सुप्रीम कोर्ट से सीधे टकरा गई। इस बार इंदिरा ने सुप्रीम कोर्ट के उन्नीस सौ सड़सठ में सुनाए फैसलों को पलटने के लिए कानून में बदलाव किया था। दरअसल उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सरकार लोगों के मूल अधिकार में कोई बदलाव नहीं कर सकती। ऐसा करके इंदिरा ने सुप्रीम कोर्ट को अंगूठा दिखाने की कोशिश की थी। अब सुप्रीम कोर्ट के सामने असली चुनौती थी कि किस तरह से इंदिरा को संविधान के मूल अधिकारों में बदलाव करने से रोका जाए। केशवानंद केस में बनी अब तक की सबसे बड़ी तेरह जजों की बेंच। keshavanand bharti case में सुप्रीम कोर्ट के सामने ये सवाल था कि क्या सरकार संविधान की मूल भावना को बदल सकती है। इस मामले में सुनवाई के लिए तेरह जजों की बेंच बनी। इस बेंच का नेतृत्व सुप्रीम कोर्ट के तत्कालीन chief justice S M Sikri कर रहे थे। इस फैसले में सात जजों ने संत केशवानंद भारती के समर्थन में, जबकि छह जजों ने सरकार के समर्थन में फैसला सुनाया। अपने फैसले में कोर्ट के तीन मुख्य बातें कही। पहला, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकार संविधान के ऊपर नहीं है। दूसरा, सरकार संविधान की मूल भावना यानी basic structure को नहीं बदल सकती है। तीसरा, सरकार अगर किसी भी कानून में बदलाव करती है तो कोर्ट उसकी न्यायिक समीक्षा कर सकता है। इस फैसले ने एक तरह से इंदिरा गांधी को घुटने पर ला दिया था। अब इंदिरा गांधी कानून बदलकर अपने मुताबिक फैसला नहीं कर सकती थी। इसकी दो वजह थी। कानून के जरिए लोगों के अधिकारों को छीनने और संविधान के मूल ढांचों में बदलाव करने पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी थी। सरकार अगर कानून बदलती तो अब सुप्रीम कोर्ट न्यायिक समीक्षा करके उसे पलट सकता था। इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले ने इंदिरा गांधी के गुस्से को और भड़का दिया। keshavanand bharti के केस के जजमेंट के बाद इंदिरा न्यायपालिका को कंट्रोल करने के लिए पूरा प्लान तैयार कर चुकी थी। 25 अप्रैल 1973 को जस्टिस ए एन रे को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बना दिया। चीफ जस्टिस बनना इसी प्लान का हिस्सा था। तीन सीनियर जजों को नज़रअंदाज करके ए एन रे को इस पद पर बैठाया गया था। इसकी वजह यह थी कि इन तीनों सीनियर जजों ने keshavanand bharti case में इंदिरा के खिलाफ फैसला सुनाया था। ए एन रे ने चीफ जस्टिस बनते ही keshavanand bharti case के फैसले की समीक्षा के लिए एक बार फिर से तेरह जजों की बेंच बना दी। इस बात की चर्चा जोर पकड़ने लगी कि आखिरकार इंदिरा का प्लान सफल हो गया है। सुप्रीम कोर्ट के कई जज चीफ जस्टिस ए एन रे के इस फैसले के खिलाफ हो गए। अपने साथियों के दबाव की वजह से आखिरकार ए एन रे ने अपना फैसला वापस ले लिया। इस तरह एक बार फिर से संविधान की जीत हुई। सरकार बचाने का कोई रास्ता नहीं दिखा तो इंदिरा ने इमरजेंसी लगाई। अपने पसंदीदा जज ए एन रे को चीफ जस्टिस बनाकर इंदिरा ने न्यायपालिका में बैठे लोगों को एक संकेत देने की कोशिश की थी, लेकिन दो साल बाद इंदिरा का ये फार्मूला फेल हो गया। 12 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने चुनाव में धांधली करने के आरोप में इंदिरा गांधी की जीत को रद्द कर दिया। अब इंदिरा अपने पद पर नहीं रह सकती थी। उनके पास संविधान में संशोधन करने के ज़्यादातर रास्ते ही बंद हो गए थे। ऐसे में अपनी सरकार बचाने के लिए इंदिरा गांधी ने 25 जून 1975 को देश में इमरजेंसी लगा दी। दोस्तों, ये थी हमारे फेमस केस केशवानंद भारती के बारे में। आपको जानकर बहुत मज़ा आया होगा और बहुत इंटरेस्टिंग केस था। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक और केस के साथ। जय हिंद, जय भारत।